नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
30 मई को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल कर सकता है आर्ट्स और कॉमर्स का रिजल्ट जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल बारहवीं के कॉमर्स और आर्ट्स स्ट्रीम का रिजल्ट 30 मई को घोषित कर सकता है। करीब अढ़ाई लाख स्टूडेंट अपने रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल मंगलवार को इंटर के आर्ट्स और कॉमर्स स्ट्रीम का रिजल्ट जारी कर सकता है। अधिकारियों ने बताया है कि संभावना है कि मंगलवार को दोपहर दो बजे के बाद रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के सचिव एमपी सिंह ने बताया है कि करीब अढ़ाई लाख विद्यार्थियों का रिजल्ट घोषित किया जाना है। उम्मीद है कि मंगलवार को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के छात्र अपना रिजल्ट ऑनलाइन माध्यम से Jhar result dot N I C dot in या jac dot N I C dot in पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी Ranchi समेत पूरे राज्य में लगातार मौसम में बदलाव देखा जा रहा है। कहीं बारिश हो रही है तो कहीं तपती धूप ने आम लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। मौसम में हो रहे बदलाव के कारण अस्पतालों में मौसमी बीमारियों से पीड़ित मरीजों की संख्या में भी बढ़ोतरी हो रही है। बता दें कि मंगलवार को राज्य में कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi ने राज्य में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से सतही हवा को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया है। इसके बाद बुधवार से पूरे राज्य में कहीं कहीं आंशिक बादल छाए रहने और मौसम के शुष्क रहने का पूर्वानुमान है। वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि बीते दिनों हुई बारिश से पूरे राज्य का तापमान का स्तर 40 के नीचे पहुंच चुका है। लोगों को गर्मी से राहत मिल रही है। नरेंद्र मोदी एक बार फिर बनेंगे देश के पीएम। भारतीय जनता पार्टी केंद्र में एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाने की ओर अग्रसर है। Ranchi प्रेस क्लब में भाजपा के मीडिया संवाद में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं नागरिक उड़ान राज्य मंत्री वीके सिंह ने यह दावा किया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने नौ साल के शासनकाल में जितना काम किया है उतना पहले के सत्तर सालों में भी नहीं हुआ। प्रधानमंत्री ने देश में सुशासन और गरीब कल्याण की नींव डाली है। इन नौ सालों के दौरान हर वर्ग की उन्नति हुई। उन्होंने कहा है कि भाजपा बिना किसी भेदभाव के सभी के लिए एक समान काम करती है। उन्होंने आगे कहा है कि इतिहास को पलटने से यह प्रमाणित होता है कि इन नौ सालों में अप्रत्याशित काम हुआ है। विकास के मानक सरकार ने पूरे किए हैं। वहीं बीके सिंह ने कहा है कि आर्थिक व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था और राजनीतिक व्यवस्था तीनों ही क्षेत्र में देश भर में बदलाव दिख रहा है। लातेहार पुलिस ने छह उग्रवादियों को किया गिरफ्तार। प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के छह उग्रवादियों को लातेहार पुलिस ने हथियार के साथ गिरफ्तार कर सोमवार को जेल भेज दिया है। ये लोग किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे थे।
गिरफ्तार उग्रवादियों में मुकेश यादव पिता मदन यादव होटाई पांकी पलामू, मुकेश यादव पिता सुदेशी यादव तितलंगी पीपरटांड पलामू, अवधेश यादव पिता वृक्ष यादव चेरी लेस्लीगंज पलामू, प्रभात कुमार यादव उर्फ मरांडी उर्फ अफजल उर्फ अभिषेक पिता लक्ष्मी यादव बिदरा, वहीं पीपरटांड पलामू, भीम पासवान डोकी मनिका लातेहार व नंदू शर्मा पिता बिगू शर्मा जनहो मनिका लातेहार में शामिल हैं। पुलिस ने गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से दो लोडेड देसी पिस्टल, दो लोडेड देसी कट्टा, ग्यारह जिंदा कारतूस, चार मोबाइल फोन, एक मोटरसाइकिल बरामद किया है। इसकी जानकारी एसपी अंजनी अंजन ने सोमवार को प्रेस वार्ता कर दी है। पश्चिमी सिंहभूम से पांच आईडी बरामद। पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस कोबरा बटालियन व सुरक्षा बलों ने नक्सल प्रभावित टोटो प्रखंड के तुम्बाहाका के जंगल व पहाड़ी क्षेत्र और गोइलकेरा थाना क्षेत्र के छोटा कुइंडा मारादिरी मार्ग पर नक्सलियों द्वारा पुलिस व सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के लिए लगाए गए आईडी बम बरामद कर नक्सलियों के मंसूबे पर पानी फेर दिया है। इनमें 20, 12 व 6 केजी के एक, एक व 5 केजी के दो बम के अलावा बैटरी और तार भी शामिल हैं। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया है कि बरामद विस्फोटकों को बम निरोधक दस्ता द्वारा मौके पर ही नष्ट करा दिया गया है। आपको बता दें कि पाँच माह में कुल 135 आईडी बरामद किए जा चुके हैं। धनबाद Rail hadsa में छह लोगों की मौत। हावड़ा नई दिल्ली रेल मार्ग पर धनबाद और गोमो स्टेशन के बीच निश्चितपुर रेल फाटक के पास बड़ी घटना हो गई है, जिसमें छह लोग जिंदा जल गए, करीब एक दर्जन से अधिक झुलस गए। दरअसल निश्चितपुर रेल फाटक के पास मजदूर पोल गाड़ रहे थे और उन्होंने शट डाउन नहीं लिया था। काम के दौरान पोल डगमगा कर पच्चीस हजार वोल्ट के ओवर हाईटेक तार से छू गया, जिसके बाद करंट की चपेट में आने से मौके पर ही छह लोगों की मौत की सूचना है, जबकि कई झुलस गए। यह हादसा पच्चीस हजार वोल्ट बिजली की तार की चपेट में आने से हुआ है। घटना के बाद ट्रेनों को अलग अलग स्टेशनों पर रोका गया। जानकारी के मुताबिक अभी एक दर्जन से अधिक लोग गंभीर रूप से झुलस गए हैं। पीएम और गृह मंत्री से मिले राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सोमवार को दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से अलग अलग मुलाकात की है। इस दौरान राज्यपाल की प्रधानमंत्री और गृह मंत्री से राज्य के राजनीतिक हालात एवं सरकार के कार्यों की चर्चा हुई। इस दौरान राज्यपाल ने स्मृति चिन्ह भी भेंट किया। बताते चले कि अभी हाल में ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का झारखंड दौरा हुआ था। इसके तुरंत बाद राज्यपाल का दिल्ली दौरा और पीएम गृह मंत्री से मिलना कई तरह के संकेत देता है।
छिन्नमस्तिका मंदिर में आयोजित होगा दामोदर महोत्सव। युगांतर भारती नेचर फाउंडेशन एवं दामोदर बचाओ आंदोलन के तत्वावधान में मंगलवार को देवनद दामोदर महोत्सव का आयोजन होगा। मुख्य समारोह मां छिन्नमस्तिका मंदिर रजरप्पा में होगा। महोत्सव के मुख्य अतिथि राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन होंगे। रजरप्पा के अलावा राज्य के अन्य चौवालीस स्थानों पर दामोदर महोत्सव का आयोजन हो रहा है। बता दें, दामोदर बचाओ आंदोलन के अध्यक्ष और विधायक सरजू राय ने बताया है कि इस दौरान राज्यपाल नद पूजन, आरती और संगोष्ठी आदि में हिस्सा लेंगे। दामोदर को बचाने के लिए 2004 में गंगा दशहरा के दिन आंदोलन की शुरुआत हुई थी। यह उन्नीसवां साल है। लोगों ने माना है कि दामोदर का पानी साफ हुआ है। लोगों ने यह भी माना है कि लगभग पंचानवे प्रतिशत तक औद्योगिक प्रदूषण से दामोदर मुक्त हो गया है। 28 मई का दिन देश के लोकतांत्रिक इतिहास का काला दिन। झामुमो Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने नए संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम से आदिवासी राष्ट्रपति को दूर रखने तथा देश की शान पहलवान बेटियों पर दिल्ली पुलिस की कार्रवाई को शर्मनाक घटना करार दिया है। साथ ही 28 मई के दिन को देश के लोकतांत्रिक इतिहास का काला दिन बताया। हरमू स्थित झामुमो के केंद्रीय कार्यालय में मीडिया से बातचीत के क्रम में केंद्रीय प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि 28 मई का दिन देश के इतिहास में हमेशा याद किया जाएगा, क्योंकि इस दिन जहां एक जनजातीय महिला राष्ट्रपति का अपमान हुआ, वहीं मातृशक्ति की प्रतीक हमारी पदक वीर बेटियों पर भी पुलिसिया अत्याचार हुआ है। झामुमो नेता ने कहा है कि यह महज संजोग नहीं है कि 28 मई के दिन जहां एक आदिवासी समुदाय से आने वाली महिला राष्ट्रपति का अपमान किया गया, बल्कि देश के लिए मेडल जीतकर लाने वाली बेटियों पर संसद भवन से चंद किलोमीटर की दूरी पर डंडे लाठिया से पीटा गया। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप मामले में ईडी की होगी एंट्री। प्रतिबंधित पीएलएफआई का प्रमुख दिनेश गोप अब ईडी की जांच के दायरे में आने वाला है। ईडी ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। एनआईए की हिरासत में दिनेश गोप से अभी पूछताछ चल रही है। एनआईए के पूछताछ में दिनेश गोप ने लेवी से मिले पैसे को लेकर कई अहम जानकारी दी है। पूछताछ के दौरान उसने एनआईए के अधिकारियों को बताया है कि राजधानी Ranchi और उसके आसपास उसने जमीन से लेकर व्यापार तक में करोड़ों रुपए का निवेश किया। इसमें काम में कई लोगों ने उसका सहयोग किया है। छात्रों के आंदोलन के बाद भी नहीं आयोजित हुई बीटेक परीक्षा। Ranchi यूनिवर्सिटी में जहां फरवरी में ही परीक्षा लेने को लेकर निर्णय लिया गया था, वहीं उसके बाद भी अभी तक परीक्षा नहीं ली गई। छात्रों द्वारा आंदोलन किए जाने के बाद आरयू ने विशेष परीक्षा लेने का निर्णय परीक्षा बोर्ड में लिया था। आंदोलन के एक महीने के बाद फॉर्म भरने के लिए 25 अप्रैल तक तिथि निर्धारित की गई थी, लेकिन आलम यह है कि एक महीने बीत जाने के बाद भी परीक्षा का शेड्यूल जारी नहीं किया गया। छात्र फॉर्म भरने के बाद परीक्षा की तारीख का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन 2016 बैच के छात्रों को सुविधा नहीं मिल पा रही है।
जमीन अधिग्रहण के कारण Jharkhand में लटकी है रोड परियोजनाएँ। Jharkhand में चल रही राष्ट्रीय राजमार्ग की योजनाओं में देरी की वजह ढेरों समस्याएँ हैं। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं नागरिक विमानन राज्य मंत्री वी के सिंह का मानना है कि जिन राज्यों में गैर भाजपा सरकारें हैं, वहां इस प्रकार की ढेरों समस्याएँ आ रही है। उन्होंने सवाल उठाया है कि मिट्टी नहीं लेने देंगे तो योजनाएँ कैसे पूरी होंगी। राज्य में जमीन अधिग्रहण को लेकर समस्याएँ सामने आ रही है। बड़ी समस्या वैसे राज्यों में है जहां हमारी सरकार नहीं है। इसके बावजूद अधिकारी समन्वय बनाकर काम कर रहे हैं। Jharkhand की सड़क योजनाओं और रोड कॉरिडोर प्रोजेक्ट को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा हाल ही में संपन्न नीति आयोग की बैठक में उठाने के सवाल पर उन्होंने कहा है कि इस पर विचार किया जाएगा। उनका विभाग इन योजनाओं को पूरा करने को लेकर प्रतिबद्ध है। निशिकांत दुबे ने 50 गोवंशों को तस्करों से कराया मुक्त। भाजपा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने सोमवार को गोड्डा जाने के दौरान पोडिया हाट रोड पर तस्करी कर गोकशी के लिए लिए जा रहे 50 गोवंशियों को बचाया। उनकी सूचना पर पुलिस ने चार तस्करों को गिरफ्तार भी कर लिया है। करीब सात महीने पहले dumka में भी सांसद निशिकांत दुबे ने साठ गोवंशियों को पशु तस्करों से मुक्त कराया था। इसके अलावा दो तस्करों को भी पकड़वाया था। सांसद सोमवार दोपहर देवघर से गोड्डा आ रहे थे। उनको गोड्डा में कई कार्यक्रमों में भाग लेना था। उनका काफिला जब पोडियाहाट के हरियाली इलाके से आगे निकला तो रास्ते में बड़ी संख्या में गोवंशियों को हाँक कर ले जा रहे पशु तस्करों पर उनकी नजर पड़ी। डॉक्टर ने नाबालिग से की दरिंदगी, नशे का इंजेक्शन देकर किया दुष्कर्म। गुमला जिले के घाघरा प्रखंड में रविवार को डॉक्टर ने नाबालिग को नशे का इंजेक्शन देकर दुष्कर्म किया है। पीड़िता द्वारा थाने में केस दर्ज कराने के बाद पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी डॉक्टर सांसो सरजामा निवासी मंगलदेव लकड़ा उर्फ मंगलदेव उरांव को सोमवार को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने बताया कि 28 मई को दिन के तीन बजकर तीस मिनट एक नाबालिग अपने माता पिता के साथ थाना आई और दुष्कर्म की प्राथमिकी दर्ज कराई है। बीएयू में रोजगार मेला दो जून को। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय अपने विद्यार्थियों को निजी क्षेत्र में रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने के लिए पहली बार रोजगार मेला सह विश्वविद्यालय उद्योग अंतर्मिलन समारोह का आयोजन करने जा रहा है। इसमें बीएयू के कृषि, वेटनरी, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, वानिकी, फिशरिंग, हॉर्टिकल्चर, एमबीए समेत अन्य सभी संकाय के अंतिम वर्ष के छात्र छात्राएं हिस्सा ले सकेंगे। आयोजन बीएयू के प्लेसमेंट एंड काउंसलिंग सेल की ओर से किया जा रहा है। धन्यवाद।